जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज की ये वीडियो उन जवानों के लिए है जो जवान देश की सेनाओं में जवान के रूप में, सैनिक के रूप में भर्ती होना चाहते हैं। और आप सबको पता है कि देश की सेनाओं में जवान के रूप में या सैनिक के रूप में भर्ती होने के लिए सरकार ने Agniveer स्कीम को लॉन्च किया हुआ है। और आप सब लोगों में से कई सारे लोगों ने इस स्कीम का सीधे तौर पे स्वागत किया है और आप सब लोगों में से कई सारे लोगों ने इसका विरोध किया है और अभी भी कई लोग इसका विरोध कर रहे हैं। जबकि सरकार ने सेनाओं में भर्ती के लिए, चाहे वो वायुसेना हो, चाहे वो थल सेना हो, चाहे जल सेना हो, उनमें भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दी हैं। इनके एग्जाम्स, रैलियां जल्द आयोजित होने वाली हैं। तो दोस्तों एक चीज़ तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि इस वीडियो में मैं ना तो ये आपको बताने वाला हूं, आपके साथ ये नहीं डिस्कस करने वाला हूं कि सरकार ने ये जो स्कीम लॉन्च की है वो बहुत अच्छी स्कीम है, पूरी तरीके से आपके फेवर में है या आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद स्कीम है। और ना ही मैं ये डिस्कस करने वाला हूं या ना ही मैं ये फेवर करने वाला हूं कि आप लोग जो इस स्कीम का विरोध कर रहे हैं, जिस तरीके से विरोध कर रहे हैं, वो भी बिल्कुल सही है। तो दोस्तों विरोध करना सही है, आपका अधिकार है, आपका लोकतांत्रिक अधिकार है। जो चीज़ आपको गलत लग रही है, आपके फेवर में नहीं लग रही है, उस बात को उठाना बिल्कुल आपका अधिकार है, बिल्कुल उसका विरोध कर सकते हैं। लेकिन प्लीज़ प्लीज़ यार, ये हाथ जोड़कर आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि देश की परिसंपत्ति को, देश की संपत्ति को मत जलाइए। जो ट्रेन्स हैं, आप लोग ट्रेन को आग लगा दे रहे हो। आप समझ सकते हो कि ट्रेन को जलाने के पीछे जो लॉस होता है, एक ट्रेन को बनाने के लिए कितना पैसा खर्च होता है, उसको चलाने के लिए, उसको मतलब जितना भी पूरा का पूरा प्रोसेस है वो सारा का सारा आप ख़त्म कर देते हो। तो ये अपने आप में मतलब अच्छी बात नहीं है। आप अपना विरोध रखिए, विरोध करिए, लेकिन जायज़ तरीके से। तरीका अगर आपको नहीं भी मालूम है दोस्तों तो उसके बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप समझ सकते हैं। हिस्ट्री से बहुत सारी चीज़ें समझ सकते हैं। अगर आपने हिस्ट्री वगैरह थोड़ा बहुत पढ़ी हो तो आप थोड़ा सा ये चीज़ समझ ही सकते हो कि हाँ कौन सा तरीका बेस्ट है, कौन सा तरीका गलत है। और ख़ास तौर पे आज हम जिस स्टेज पे खड़े हैं, हम एक डेवलपिंग कंट्री के तौर पे अपने आप को डेवलप्ड कंट्री की ओर ले जा रहे हैं, तो ऐसे में अगर हम ये सारी चीज़ें करेंगे तो फिर मुश्किल हो जाएगा ना डेवलप्ड कंट्री बनना। तो दोस्तों रिक्वेस्ट है आपसे कि अपना विरोध जरूर आप करें। और आप लोग बहुत समझदार हैं कि आप लोगों के फेवर में क्या है, आपके लिए क्या फ़ायदेमंद है, क्या फ़ायदेमंद नहीं है। तो इसको समझते हुए इसको आप करिए, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन इन सब के चलते आपकी तैयारी नहीं रुकनी चाहिए दोस्तों। जो भी चीज होता है, मतलब सरकार के द्वारा जो लॉन्च किया जाता है, सरकार बनती है, सरकारें आती हैं जाती हैं, वो तो होता ही रहता है। लेकिन आप सोचिए कि आपको जिस भी जिस भी पैटर्न में आपको ढाला जाएगा, जिस भी प्रोसेस से आपको सेलेक्ट किया जाएगा, वो प्रोसेस भले चेंज कर दिया जाए, लेकिन आपकी क्वालिटी, आपको जिस तरीके से चेक किया जाना है, आपकी जो एबिलिटी टेस्ट की जानी है, वो तो नहीं चेंज होने वाला है ना। तो आपकी तैयारी जो है वो परफेक्ट होनी चाहिए। बाकी जो है वो सरकार के ऊपर छोड़ दीजिए। आप जो विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं वो भी आप अपने तरीके से करिए, लेकिन शांतिपूर्ण तरीके से करिए, राइट। तो दोस्तों आज की वीडियो बनाने का मकसद यही है कि आपको वायुसेना में Agniveer वायु बनाने के लिए कैसे हेल्प की जाए। तो दोस्तों Sarkari Pariksha जो है वो आपके लिए यहाँ पे एक वीडियो सीरीज लॉन्च करने जा रहा है, जो कि 5 जुलाई से 22 जुलाई तक आपको अवेलेबल होंगी फ्री यूट्यूब पे। आप जा सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं, वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको नोटिफाई हो जाएंगी। आप इन वीडियोज को जरूर देखिएगा ताकि आपको अपनी तैयारी में हेल्प मिल पाए, राइट। तो चलिए, कैसे करना है तैयारी, कैसे वहाँ पे मॉक टेस्ट वगैरह देना है Sarkari Pariksha पे, ये सारी चीज़ मैं आपको समझा देता हूँ स्टेप बाय स्टेप, राइट। तो आपको अपने डेस्कटॉप या अपने मोबाइल के किसी भी ब्राउजर पे जाना है और वहाँ पे आपको Sarkari Pariksha टाइप कर लेना है। क्या करना है, sarkaripariksha.com टाइप कर लेना है, राइट। तो जैसे मैंने ऑलरेडी यहाँ पे सर्च किया हुआ तो यहाँ पे ये दिखा रहा है। आपको क्या करना है, sarkaripariksha.com पूरा टाइप करना है, दिख जाएगा, आपको क्लिक कर देना है, राइट। ये हमारी साइट यहाँ पे खुल जा रही है, राइट। यहाँ पे आपको लॉगिन का बटन मिलेगा, राइट। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी साइन इन किया हुआ था, तो ये साइन आउट का ऑप्शन दिखा रहा है। इसकी जगह क्या हो जाएगा, अगर आपने पहली बार इसको ओपन किया है तो यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिखाएगा, राइट। तो जब आप साइन इन कर लेंगे, रजिस्टर कर लेंगे, लॉगिन कर लेंगे, तो आपको यहाँ पे अपनी प्रोफाइल का टैब दिखेगा। आपको अपने प्रोफाइल पे जाना है, जो जो आपके प्रोफाइल में चीजें हैं वो सब वहां पे दिख जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे कि आ, हमने Agniveer वायुसेना के लिए यानी Agniveer वायु के लिए ये स्कीम आपके लिए लॉन्च कर दी है। और इसमें हम क्या क्या देने वाले हैं ये मैं आपको बता देता हूं। तो दोस्तों यहाँ पे आपके लिए मॉक टेस्ट मिलने वाला है बाइलिंगुअल में, और Study Materials मिलने वाला है, फ्री Video Classes मिलने वाली हैं, साथ में सेवन परफॉर्मेंस रिपोर्ट भी आपको दे, देखने को मिलेंगी। मतलब क्या होगा कि जब आप मॉक टेस्ट दे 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 चुके होंगे इस एग्जाम का, तो हर एक मॉक टेस्ट के लिए आपको सेवन टाइप्स की रिपोर्ट्स दिखाई जाती हैं, ताकि आप अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से समझ पाएं कि कहां पे आप अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, कहां पे आप खराब परफॉर्म कर रहे हैं, यानी कि आपकी स्ट्रेंथ किन टॉपिक्स पे है और आपकी वीकनेस किन टॉपिक्स पे है। तो ये सेवन रिपोर्ट्स जो हैं, सेवन परफॉर्मेंसेस रिपोर्ट्स जो हैं, वो आपके लिए बेहतर एनालिसिस रिपोर्ट की तरह काम करती हैं, आपकी बाकायदा एनालिसिस कर देती हैं, राइट। तो जरूर आप साइट पे विजिट करें और वहां पे आप प्लान्स को ले सकते हैं, मॉक को दे सकते हैं। कैसे देना है आपको, तो देखिए मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। ये क्या है, एग्जाम्स बटन है, आपको एग्जाम्स पे जाना है, राइट। जब आप एग्जाम्स पे जाएंगे तो एग्जाम्स पे जाने पे क्या होगा दोस्तों कि आपको यहाँ पे एक लिस्ट मिल जाएगी। क्या मिल जाएगी? लिस्ट मिल जाएगी कि किन एग्जाम्स को आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पे बेसिकली हमने इसको तीन तरीके से कैटेगराइज किया है, central exam, state exam and school exam. आपको क्या करना है, यहाँ पे डिफेंस कैटेगरी पे सेलेक्ट कर लेना है। डिफेंस पे जैसे ही आप करेंगे आपको यहाँ पे ये तीन एग्जाम दिख जाएंगे, Agniveer वायु, Agniveer वायु, अग्निपथ फेज वन। और देखिए यहाँ पे तीन टाइप में एग्जाम होने वाला है, है ना। एक क्या है, साइंस सब्जेक्ट के लिए है, एक है science other than science subjects के लिए होने वाला है, और एक जो है वो साइंस एंड अदर सब्जेक्ट्स दोनों के लिए होने वाला है। जस्ट लाइक वैसे ही जैसे आप एक्स एंड वाई ग्रुप के लिए तैयारी करते थे, एक्स एंड वाई ग्रुप का एग्जाम देते थे, राइट। तो इस तरीके से आपको इन तीनों एग्जाम्स में से आप जिस भी एग्जाम जिस भी एग्जाम को आपने फिल किया उस एग्जाम को आपको क्या कर लेना है, सिलेक्ट कर लेना है, राइट। तो जब आप सिलेक्ट कर लेंगे तो मान लो मैं इस एग्जाम पे क्लिक करता हूं तो इस तरीके से आपको क्या मिलेगा, आपको दिखेगा कि यहाँ पे इस एग्जाम का पैटर्न गिवन है, पूरा समरी दी गई है, राइट। और यहाँ पे आपको इसका सिलेबस भी दिख जाएगा, मतलब किस तरीके से ये एग्जाम आने वाला है। यहाँ पे इंग्लिश आने वाली, फिजिक्स आने वाली, मैथमेटिक्स आने वाली है। 20 क्वेश्चन इसमें, 25 क्वेश्चन इसमें, 25 क्वेश्चन इसमें, टोटल जो है 70 क्वेश्चन आने वाले हैं, राइट। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ये पूरा देख सकते हैं, राइट। अच्छा, दूसरा अगर मैं आपको यहाँ बताऊं कि अगर आप यहाँ पे पढ़ पा रहे हैं, इसको समझ पा रहे हैं और डायरेक्टली आप इस एग्जाम को लेना चाह रहे हैं, मॉक टेस्ट इसका देना चाह रहे हैं, तो करना क्या पड़ेगा दोस्तों, आपको यहाँ पे सेलेक्ट प्लान, इसी पेज पे आपको सेलेक्ट प्लान का बटन दिया गया है, इस पे आप क्लिक कर लेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो इस एग्जाम से रिलेटेड आपको क्या होगा, प्लान सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूं तो यहाँ पे ये चार प्लान्स दिख रहे हैं, यानी कि ये एग्जाम जो है वो फ्रीडम 500 प्लान के अंतर्गत भी है, गोल्ड में भी आपको मिल जाएगा, सिल्वर में मिल जाएगा, ब्रॉन्ज में भी मिल जाएगा। इन प्लान्स की अगर आपको जानकारी लेनी है तो आपको यहाँ पे यहाँ पे प्लान्स का टैब दिया गया है, आप प्लान्स पे जा सकते हैं। जैसे अगर मैं आपको यहाँ पे क्लिक करके दिखाऊं तो यहाँ पे हमारे डिफरेंट प्लान्स अवेलेबल हैं, राइट। मतलब कि यहाँ पे फ्रीडम 500 के बारे में बताया गया है, गोल्ड के बारे में बताया गया है, सिल्वर के बारे में बताया गया है, ब्रॉन्ज के बारे में बताया गया है, और भी हमारे प्लान्स हैं, राइट। स्पेशल एग्जाम के टर्म में है, जीके 200 है, डीएल 50 है, राइट। इनके बारे में आप बेसिक जानकारी ले सकते हैं और जो भी आप एग्जाम लेना चाहते हैं एग्जाम्स लिस्ट में जाके उस एग्जाम को सिलेक्ट करके और उसी पेज में जाके, जैसे मैंने आपको बताया कि प्लान को सिलेक्ट कर सकते हैं। जो एग्जाम आप सिलेक्ट करेंगे उससे रिलेटेड प्लान्स आपको उसी पेज में दिख जाएंगे, उस प्लान को आपको सिलेक्ट कर लेना है और जैसे ही सिलेक्ट करेंगे उसके बाद वो आपको आगे का प्रोसेस बताएगा कि आपको बाय करना है, किस मेथड से उसको बाय करना है, क्रेडिट कार्ड से बाय करना है, डेबिट कार्ड से करना है, राइट, या उसको आप क्यूआर कोड से करना चाह रहे हैं। तो ये प्रोसेस रहेगा बाय करने का। आप उसको बाय करने के बाद जैसे ही आप बाय करेंगे वो पर्टिकुलर प्लान और उस प्लान से रिलेटेड जो एग्जाम्स होंगे, मतलब जो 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 भी चीज़ें वहाँ पे आपको दी गई उस प्लान के अंतर्गत, वो सारा का सारा आपके प्रोफाइल में दिखा दिया जाता है। तो जैसे मैं आपको अपने प्रोफाइल में दिखाऊं, मेरी ये प्रोफाइल है, राइट। अब यहाँ पे ये मेरा डैशबोर्ड दिख जाएगा, राइट, और इस तरीके से ये दिखेगा। तो आपको माई अकाउंट दिखेगा, माई प्लान्स दिखेगा, माई एग्जाम्स दिखेगा, माई एग्जाम हिस्ट्री दिखेगी, माई ट्यूटोरियल दिखेगा। तो मैं अगर माई एग्जाम्स पे क्लिक करता हूं तो माई एग्जाम्स में इस तरीके से मेरे पास Agniveer का ये पड़ा हुआ है प्लान, राइट। तो अब मैं क्या करूंगा, टेस्ट देना चाह रहा हूं, मॉक देना चाह रहा हूं, तो मैंने क्या किया, स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक किया। अब देखिए जैसे मैं स्टार्ट टेस्ट पे करूंगा तो यहाँ पे ये बेसिक इंस्ट्रक्शन, जनरल इंस्ट्रक्शन जो इससे रिलेटेड दिखा दी जाएगी आपको, है ना, कि आपका जो मॉक डैशबोर्ड है वो किस तरीके से होने वाला है, उसको कैसे आपको चलाना है, कैसे आपको टेस्ट देना है, राइट। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको दे दी गई है। आपने क्या करना है, यहाँ पे टिक कर देना है, चेक लगा देना है that I have read all the instructions and continue कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे वैसे आप यहाँ पे लैंग्वेज पूछेगा कि आप किस लैंग्वेज में इस एग्जाम को देना चाहते हैं, because ये जो एग्जाम है वो बाइलिंगुअल है, इंग्लिश में भी आप दे सकते हैं और हिंदी में दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इंग्लिश से सेलेक्ट कर लिया एंड स्टार्ट कर दिया। तो स्टार्ट टेस्ट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका जो एग्जाम है वो इस तरीके से स्टार्ट हो जाएगा। और ये आपका मॉक डैशबोर्ड है जिसमें आप देख सकते हैं कि सब्जेक्ट्स यहाँ पे मेंशन्ड है, राइट। सब्जेक्ट्स यहाँ पे हैं इंग्लिश, फिजिक्स और मैथमेटिक्स एंड रागा, राइट। तो ये सब्जेक्ट्स आपके दिए गए हैं और आपने क्या करना है, इनमें से अपने क्वेश्चन को यहाँ पे करना है, राइट। तो जैसे यहाँ पे बाय डिफॉल्ट क्या है, इंग्लिश का शुरू हो गया, इंग्लिश का पैसेज आ रहा है, राइट, ये पैसेज है और इस पैसेज से रिलेटेड यहाँ पे पहला क्वेश्चन है। तो मान लीजिए कि इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है that is this A, next कर देना है। फिर बी सेकंड के लिए भी आप ये कर दो, नेक्स्ट करते जाओ। इस तरीके से आपको जो पैसेज के क्वेश्चन वो ग्रुप्ड फॉर्म में मिलेंगे, है ना, कि एक पैसेज से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो सब एक साथ ही दिखेंगे।
फिर इस तरीके से आपको कर देना है, नेक्स्ट कर देना है। तो ये पैसे से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन थे वो सब खत्म हो गए। अब यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन आ गया। अब आप क्या कर सकते हैं, फिजिक्स के क्वेश्चन करना चाह रहे हैं डायरेक्टली, तो आप मान लो 27 क्वेश्चन पे जाना चाह रहे हैं, 27 पे आपने क्लिक कर दिया। इस तरीके से आपको यहाँ पे ये फिजिक्स का क्वेश्चन दिख जाएगा और उसी तरीके से जो भी आप ऑप्शन टिक करना चाह रहे हैं उसे आप करिए और नेक्स्ट पे जाइए, राइट। तो ये है basic buttons, previous, next, clear, tag, right. और यहाँ पे फाइनली जो है फिनिश एंड एग्जिट का बटन दिया गया है, जिसको आप क्लिक करके टेस्ट को समाप्त कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आपका टाइम चल रहा है, टाइम क्लॉक चल रहा है, मतलब कि जितने टाइम का, जितने मिनट का ये आपका मॉक रहेगा वो पूरा का पूरा टाइम यहाँ पे दिखेगा, काउंटडाउन यहाँ पे शुरू होगा, राइट। तो इसके साथ में आपको हर एक सेकंड के लिए भी ये टाइम क्लॉक चलता है, मतलब हर एक क्वेश्चन के लिए भी यहाँ पे आपको टाइम क्लॉक दिया गया है, है ना, कि आपने ये क्वेश्चन जैसे ही स्विच किया तो स्विच करने के बाद जस्ट आपने इसको सॉल्व करने में और नेक्स्ट तक जाने में कितना टाइम लिया वो पूरा का पूरा टाइम यहाँ पे चल रहा है। तो जैसे मैंने आपको अभी तक समझाया इसका, और यहाँ पे 47 सेकंड्स हो चुके, तो इसका मतलब है कि मैं इतने सेकंड्स इस क्वेश्चन में रहा। जैसे ही आपने क्लिक किया यहाँ पे ऑप्शन को और नेक्स्ट पे गए, वो टाइम वहां पे उस क्वेश्चन के लिए बता देगा कि आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए इतना टाइम लिया था। सोचिए कितना मजेदार यहाँ पे ये आपके लिए है और कितना आ, मतलब आपको हेल्प करने वाला है कि पर क्वेश्चन में भी आप कितना टाइम ले रहे हैं ये भी यहाँ पे आपको एनालिसिस रिपोर्ट में बता दिया जाएगा, राइट। तो ये है बेसिकली, आप यहाँ पे देख सकते हैं, राइट। और आपको यहाँ पे कलर कोडिंग मिल जाएगी। कलर कोडिंग को कैसे समझना है कि अगर रेड है तो आपको अनअटेम्प्टेड क्वेश्चन वो बताएगा, जो येलो है वो आपको अटेम्प्टेड टैग्ड क्वेश्चन बताएगा, और यहाँ जो ब्लू है वो टैग्ड क्वेश्चन को बताएगा। अगर आपको यहाँ पे इस पूरे क्वेश्चन में किसी भी सब्जेक्ट में कहीं भी किसी क्वेश्चन को इश्यू लग रहा है तो आप उस क्वेश्चन को रिपोर्ट कर सकते हैं, राइट। रिपोर्ट का आपको यहाँ पे ये ऑप्शन मिल जाएगा, डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाएंगे कि आपको किस तरीके का इशू यहाँ पे दिखा है, मतलब वो क्वेश्चन रॉन्ग है, correct option not given, grammatical errors, ये सारी चीजें यहाँ पे गिवन है। आप उसको मार्क कर सकते हैं और वो हमको नोटिफाई हो जाएगा और हम उस चीज को करेक्ट करके आपको फिर thank you भी बोलेंगे कि आपने इस चीज को पकड़ा, राइट। तो ये चीज है, राइट। तो डेफिनेटली ये जो मॉक डैशबोर्ड है वो बहुत ही आपके लिए कन्वीनियंट है, आपको बहुत ही फायदा पहुंचाने वाला है। खासतौर पे जब आप इस मॉक को फिनिश करेंगे, फिनिश एंड एग्जिट करेंगे, तो आपको सेवन टाइप्स की रिपोर्ट्स मिलेंगी। आपको उन रिपोर्ट्स में हर एक चीज की एनालिसिस दे दी जाएगी। आपने सब्जेक्ट वाइज कितना परफॉर्म किया, टॉपिक वाइज कैसे परफॉर्म किया, सब टॉपिक वाइज कैसे परफॉर्म किया, और परफॉर्मेंस में आप किस तरीके से टाइम ले रहे हैं, कंज्यूम कर रहे हैं या टाइम वेस्ट कर रहे हैं, इसकी भी जानकारी आपको मिल जाएगी, राइट। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो साइट पे जाएं और वहां पे एग्जाम को सिलेक्ट करें, प्लान को सिलेक्ट करें जिस भी प्लान के अंतर्गत आप तैयारी करना चाह रहे हैं, और एग्जाम्स उस उस प्लान के तहत जो मॉक टेस्ट हैं उन मॉक टेस्ट को मॉक टेस्ट को दीजिए, अपनी तैयारी को बेहतर करिए ताकि आप एक जवान के रूप में अपने आप को सेलेक्ट करा पाएँ, राइट। तो चलिए, मैं आपको इस सीरीज में फिजिक्स पढ़ाने वाला हूं। वीडियो आपको इस सीरीज में हर एक जो टीचर हैं उनकी वीडियो आपको मिलती रहेगी, वीडियो को जरूर आप देखिएगा और जो भी आपको फीडबैक देना है उस फीडबैक को आप जरूर रखिएगा। आप वीडियो में किस तरीके से चेंजेस कराना चाह रहे हैं, क्या और आपको हेल्प चाहिए, ये सारी चीज़ है ना, क्योंकि आपका फीडबैक, आपका कमेंट भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। आपके फीडबैक के अकॉर्डिंग ही हम आपको हेल्प कर पाएंगे, राइट। तो मिलते हैं वीडियो सीरीज में। जय हिंद।